सुप्रभात बच्चों, आज हम उपसर्ग के विषय में पढ़ेंगे। उपसर्ग उपसर्ग अर्थात जो किसी शब्द के पूर्व में आकर उसके जो उसका जो अर्थ होता है उसमें परिवर्तन करते हैं, उसको उसके अर्थ को परिवर परिवर्तित कर देते हैं, उन्हें उपसर्ग होते हैं। ये हमेशा शब्दों के पूर्व में ही आते हैं। जैसे पहला वाक्य हम यहाँ पे देखेंगे, हमें अप, अपने देश का मान रखना चाहिए। हमें जो अपने देश का मान है उसे रखना चाहिए। और दूसरा, किसी का अपमान नहीं करना चाहिए। यहाँ पर हम देखेंगे दोनों शब्द मान ही हैं और यहाँ पे जो अपमान में जो अप जुड़ा है वह उपसर्ग है। जैसे हमने पहले यहाँ पे देखा, मान का अर्थ होता है इज्जत और अपमान का अर्थ होता है बेइज्जती करना, मतलब उसको अपमानित करना। अप का अर्थ है, जो अप शब्दांश का अर्थ है बुरा या विरुद्ध, मतलब किसी के लिए बुरा करना या किसी को जैसे हम उसके बारे में कुछ गलत कह देते हैं उसे हम उसका अपमान कहना कहते हैं। और यहाँ पर हम देखेंगे जो दोनों जगह पे मान मान शब्द है, चाहे हमें अपने देश का मान रखना चाहिए और दूसरा है किसी का अपमान नहीं करना चाहिए। और जब यहाँ पे हमने अप उपसर्ग लगाया तो अपमान शब्द बनाया है। अपमान का अर्थ हमें किसी की बेइज्जती नहीं करनी चाहिए। अब हम यहाँ पे देखेंगे पहला संस्कृत के उपसर्ग। संस्कृत के उपसर्ग वे शब्दांश होते हैं जो संस्कृत भाषा से हिंदी भाषा में बिना किसी परिवर्तन के ज्यों के त्यों प्रयोग किए जाते हैं। मतलब जो हमारे संस्कृत भाषा के जो उपसर्ग हैं, जो जो शब्दांश हैं, वे जब हम हिंदी भाषा में प्रयोग करते हैं तब उनमें कोई भी परिवर्तन नहीं होता। वो जैसे उन वो पहले उच्चारित होते थे, जैसे उनका पहले अर्थ होता था, वैसे ही उनका अर्थ जब हिंदी में उनका प्रयोग करते हैं तब भी वैसे ही होता है। जैसे अति, उत, निस आदि जो उपसर्ग हैं। अब यहाँ पे हमने शब्द देखे, अति प्लस आचार अत्याचार, दूसरा निस प्लस संकोच निसंकोच, तीसरा उत प्लस पात उत्पात। यहाँ पे हमने जब संधि की तो इनमें हमारे जो पहला शब्द बना अत्याचार, दूसरा निसंकोच, तीसरा उत्पात, जो हमारे संस्कृत के उपसर्गों के द्वारा बने हैं। दूसरा हिंदी के उपसर्ग। हिंदी के उपसर्ग वे शब्दांश होते हैं जो मूल रूप में तो संस्कृत के होते हैं, परंतु हिंदी में रूप परिवर्तित करके प्रयोग किए जाते हैं।
जो हमारे आ, आ, हिंदी के जो उपसर्ग हैं वे संस्कृत के मूल रूप से तो संस्कृत भाषा के ही उपसर्ग होते हैं, किंतु जो हिंदी में उनका रूप परिवर्तित करके प्रयोग किया जाता है, जैसे अ, अध, औ। यहाँ पे हमने ये उपसर्ग का परिवर्तित किया है, जैसे अ प्लस छूत से अछूत बनाया है, अगुण, अगुण या अगुण या अध पका, अध धन पका, अध पका। यहाँ पे जो हमने हिंदी जो संस्कृत के उपसर्ग हैं उनका परिवर्तित करके हिंदी भाषा में प्रयोग किया है। तीसरा हम देखेंगे उर्दू के उपसर्ग। उर्दू के उपसर्ग वे शब्दांश होते हैं जो उर्दू फारसी भाषा के से हिंदी भाषा में प्रयोग किए जाते हैं। जो उर्दू के जो उपसर्ग हैं वे उर्दू और फारसी भाषा से हिंदी भाषा में प्रयोग किए जाते हैं, जैसे बिल्ला, दर और बौ। यहाँ पे हमने जो शब्द बनाए, बिल्ला धन वजह, बिला वजह, दूसरा दर असल, दरअसल, तीसरा ब और गैर, बगैर। ये हमने जो उर्दू और फारसी भाषा से जो हिंदी भाषा में प्रयोग किया है। चौथा, उपसर्ग रूप में प्रयोग किए जाने वाले संस्कृत के अव्यय। जो उपसर्ग के रूप में हम जिनका जो संस्कृत के अव्यय हैं, जब हम उनका प्रयोग करते हैं तो ये उपसर्ग वे शब्दांश होते हैं जो संस्कृत के अव्यय होते हैं और हिंदी में अपने मूल रूप में उपसर्ग के रूप में लगाकर प्रयोग किए जाते हैं। ये वो उपसर्ग हैं जो संस्कृत में अव्यय होते हैं, लेकिन हिंदी में अपने मूल रूप में उपसर्ग के रूप में लगकर लगाकर प्रयोग में लाए जाते हैं, जैसे अंतर, अध और अन। पहला हमने देखा अंतर प्लस अन मन, अंतर्मन। दूसरा अध पतन, अध पतन। तीसरा अन, अन और प्लस आदर, अनादर। ये हमारे जो उपसर्ग हैं जो संस्कृत के अव्यय लगाकर हमने इनका उपसर्ग में प्रयोग किया है।